आपके NCERT में सिर्फ, अ, क्या किया गया है, सिर्फ दो मेडिसिनल प्लांट के नाम देके छोड़ दिया गया है, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उस मेडिसिनल प्लांट से क्या हमें ड्रग मिलता है उसको भी डिस्कस करेंगे, और वो ड्रग हमें किस डिजीज को क्योर करने में काम आता है हम लोग उसको भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलो तो hello students, welcome back again. Last video में हम लोगों ने डिस्कस किया था फैमिली फैबेसी को, और फैबेसी फैमिली में भी हमने क्या डिस्कस किया था, floral characters and floral diagrams को, राइट, एंड फ्लोरल फार्मूला को। आज हम लोग एक और फैमिली को स्टार्ट करेंगे। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे फैमिली सोलेनेसी को। इसी को भी हम लोग फैबेसी फैमिली की तरह ही पढ़ेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो वेजिटेटिव कैरेक्टर्स है, आज की वीडियो में vegetative characters and medicinal sorry economic importance जो है उसको डिस्कस करेंगे। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, फ्लोरल कैरेक्टर्स को। हम लोग क्यों अलग से वीडियो बनाते हैं फ्लोरल कैरेक्टर्स का, ताकि हमें फ्लोरल फॉर्मूला और फ्लोरल डायग्राम को याद ना रखना पड़े, हम खुद से उसको डिराइव कर सकें। ठीक है, चलो तो क्या हेडिंग डालेंगे, हेडिंग डालेंगे फैमिली सोलेनेसी, फैमिली सोलानेसी। ठीक है, फैमिली सोलेनेसी, क्लियर है। इसको क्या बोला जाता है, सबसे पहले वेजिटेटिव कैरेक्टर्स को डिस्कस करने पहले पहले कुछ कॉमन चीजें डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली जो this is a large family, it's a very large family, ये बहुत ज्यादा लार्ज है, large family, variety of plants यहाँ हम लोगों को देखने को मिलता है। ठीक है, दूसरा क्या है, इसको और क्या कहा जाता है, सोलेनेसी फैमिली को पोटैटो फैमिली भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, also known as potato family, potato family. इसको और क्या कहा जाता है, इसको पोटैटो फैमिली भी कहा जाता है। इसको याद रखना। ये कहाँ मिलता है, ये तीनों जगह पे मिल जाता है। कहाँ कहाँ, ट्रॉपिक्स में, ट्रॉपिक्स में, सब ट्रॉपिक्स में, tropical region, sub tropical region and आपका टेम्परेट रीजन में। क्लियर है? This is the largest family, largest नहीं बोलेंगे, sorry, this is a large family, मतलब बहुत सारे प्लांट्स हैं उसमें। दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा है it is also known as potato family. And third हो जाएगा, ये कहाँ कहाँ मिलता है, या तो यहाँ पे ये ट्रॉपिक्स में मिलता है, सब ट्रॉपिक्स में मिलता है और टेम्परेट रीजन में मिल जाता है। ठीक है, this is a normal discussion. अब हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, अब हम लोग वेजिटेटिव कैरेक्टर्स को डिस्कस करेंगे। Just a minute, just a minute.
एक्सक्यूज सॉरी, अब हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? अब हम लोग डिस्कस करेंगे वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। तो हेडिंग डाल दीजिए वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। क्या हेडिंग डालेंगे? हेडिंग डालेंगे vegetative characters, vegetative characters. I hope कि लास्ट डे जो हमने डिस्कस किया था floral characters and floral formula, वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वो वीडियो देख के आपको समझ में आए, कुछ हेल्प मिले, तो प्लीज़ वीडियो में जाके कमेंट कीजिए कि क्या आपको लगा, आपको अच्छा लगा, क्या लगा, आ, आपको क्या हेल्प मिला उस वीडियो से, तो प्लीज़ जाके उसमें कमेंट कीजिए, ठीक है। चलो सबसे पहले डिस्कस करेंगे वेजिटेटिव कैरेक्टर। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में सबसे पहले क्या डिस्कस करते हैं हम लोग? हैबिट, राइट। क्या डिस्कस करते हैं? हैबिट। हैबिटेट तो ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है हमने, तो क्या डिस्कस करेंगे? हैबिट। हैबिट के बाद हम लोग क्या डिस्कस करते हैं? हैबिट के बाद हम लोग डिस्कस करते हैं रूट, राइट, रूट्स। तो पहले इन दोनों को डिस्कस कर लेते हैं। हैबिट तो ये कैसे होते हैं? ये हर्ब्स होते हैं, मोस्टली ये हर्ब्स होते हैं, मोस्टली ये लोग हर्ब्स होते हैं, ठीक है, श्रब्स होते हैं, और अगर ट्री होगा तो स्मॉल ट्री होते हैं। बहुत सोलेनेसी फैमिली में आपको बहुत बड़ा ट्री नहीं मिलेगा, अगर ट्री होगा भी तो छोटा साइज का ट्री होगा, ठीक है। दूसरा, दूसरा क्या है? दूसरा है रूट। रूट कैसा होता है? तो इनमें टैप रूट सिस्टम देखे जाते हैं। क्या देखे जाते हैं? टैप रूट सिस्टम। क्या? सो हैबिट हर्ब्स होते हैं, श्रब्स होते हैं, एंड मेनली ये लोग हर्ब्स होते हैं, ठीक है, मेनली हर्ब्स होते हैं। बहुत रेयरली, अ, आपको ट्री देखने को मिलेगा, अगर मिल भी जाएगा तो ट्री का जो साइज होगा वो बहुत ज्यादा स्मॉल होगा, बहुत बड़ा नहीं होगा, ठीक है। और रूट कैसा होगा? ऑब्वियसली टैप रूट सिस्टम, ठीक है। थर्ड हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? थर्ड हम लोग डिस्कस करेंगे स्टेम। आज का ये लेक्चर बहुत छोटा रहने वाला है, डोंट वरी। आज का लेक्चर हार्डली 10 से 15 मिनट का रहेगा, उससे बड़ा नहीं रहेगा। अ, मैं चाहता तो आज ही फ्लोरल कैरेक्टर्स को पढ़ा सकता था, लेकिन मुझे लगता है कि फैमिली में सबसे ज्यादा दिक्कतें आती है, तो इसी वजह से दोनों को अलग-अलग से रखना चाहिए, ठीक है। चलो, स्टेम कैसा होता है? तो हमने क्या देखा, हर्ब्स होते हैं मेनली, खूब रेयरली ट्री होते हैं। तो क्या होता है, लिखेंगे हर्बेशियस। स्टेम कैसा होगा? हर्बेशियस स्टेम होगा, herbaceous, rarely woody, rarely woody. अगर हर्बेशियस हुआ तो कैसा होगा? एरियल होगा, एरियल। अगर वुडी हुआ तो कैसा होगा? इरेक्ट होगा, राइट, इरेक्ट होगा। और कैसा होगा? सिलिंड्रिकल होगा, सिलिंड्रिकल। अब सिलिंड्रिकल में भी कैसा हो सकता है? हॉलो भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है, हॉलो भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है। क्लियर है? कैसा हो सकता है? हर्बेशियस होगा, रेयरली वुडी होगा, एरियल होगा, इरेक्ट होगा, सिलिंड्रिकल होगा, हॉलो भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है। एक और चीज, ये इस स्टेम में हेयर्स भी प्रेजेंट हो सकते हैं, हेयर्स, हेयर्स भी प्रेजेंट हो सकते हैं, राइट, हेयर्स और स्मूथ, स्मूथ विद इन ब्रैकेट लिखेंगे glabrous, G L A B R O U S, glabrous. देखो क्या होता है, इनका जो स्टेम होता है, मान ले ये स्टेम, मान लेते हैं कि ये स्टेम है, मान लेते हैं ये स्टेम है, तो इस स्टेम में क्या हो सकता है, इन स्टेम में छोटे-छोटे हेयर्स प्रेजेंट हो सकते हैं, ऐसे छोटे-छोटे हेयर्स। ये स्पाइंस नहीं है, ये हेयर्स है, नॉर्मल हेयर्स है, तो हेयर्स प्रेजेंट हो सकते हैं स्टेम में। और अगर हेयर्स प्रेजेंट ना हो तो उसके लिए एक पर्टिकुलर टर्म यूज किया जाता है, उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है ग्लैब्रस। तो कहीं पे भी आपको ये वर्ड देखने को मिले, आ, ये वर्ड हम लोग किसी एनिमल्स के लिए यूज नहीं कर सकते, ये वर्ड हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्लांट के लिए यूज कर सकते हैं, बिकॉज ये एक, अ, प्लांट टैक्सोनॉमी का वर्ड है। ग्लैब्रस, ग्लैब्रस का मतलब होता है स्मूथ, मतलब जिसमें हेयर्स प्रेजेंट नहीं होता है उसको बोला जाता है ग्लैब्रस। तो ये वाले वर्ड को जरा आप याद रखिएगा, ग्लैब्रस। ग्लैब्रस का मतलब होता है स्मूथ, मतलब कोई भी हेयर्स प्रेजेंट नहीं होगा, राइट। और क्या हो सकता है, और हमने क्या देखा था, याद करो, जब हम लोगों ने मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम पढ़ा था तो हमने देखा था कि इसमें क्या होता है, इनमें अंडरग्राउंड स्टेम होता है। किसमें होता है अंडरग्राउंड स्टेम? पोटैटो में। तो कैसा होता है? अंडरग्राउंड स्टेम, अंडरग्राउंड स्टेम किसमें प्रेजेंट होगा अंडरग्राउंड स्टेम? बोलो, पोटैटो में। और उसको हमने क्या नाम दिया था? Tuber, right. Underground stem present in potato. Potato में क्या होगा? अंडरग्राउंड स्टेम प्रेजेंट होगा। तो हैबिट कैसा होगा? मेनली हर्बेशियस होंगे, श्रब्स होंगे, रेयरली ट्री होगा, राइट। रूट सिस्टम कैसा होगा? टैप रूट सिस्टम होगा। इनका स्टेम कैसा होगा? ऑब्वियसली अगर हर्बेशियस है तो स्टेम भी हर्बेशियस ही होगा। अगर स्मॉल ट्री है तो रेयरली वुडी होगा। अगर हर्बेशियस है तो कैसा होगा? एरियल होगा। अगर वुडी है तो कैसा होगा? इरेक्ट होगा। लेकिन बोथ केस में ये कैसे होंगे? सिलिंड्रिकल होंगे। सिलिंड्रिकल में भी कैसे? हॉलो भी हो सकते हैं और सॉलिड भी हो सकता है, राइट। हॉलो भी हो सकता है और सॉलिड भी हो सकता है। और क्या होगा? और इनमें जो स्टेम होता है उसमें हेयर्स प्रेजेंट हो सकता है, राइट। अगर हेयर्स प्रेजेंट है तो उसको क्या बोलेंगे? हेयरी।
अगर हेयर्स प्रेजेंट नहीं है तो उसको क्या बोलेंगे? ग्लैब्रस। और क्या हो सकता है? और हम लोग क्या देखते हैं? अंडरग्राउंड स्टेम देखते हैं। अंडरग्राउंड स्टेम कहाँ देखते हैं हम लोग? पोटैटो में अंडरग्राउंड स्टेम देखते हैं। क्लियर है? जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? ट्यूबर बोलते हैं। क्लियर है यहाँ तक? वेरी गुड। तो हमने क्या क्या डिस्कस कर लिया? देखो हमने तीनों चीजें डिस्कस कर लिया, हैबिट, रूट एंड स्टेम। बाकी, बाकी क्या रह गया वेजिटेटिव कैरेक्टर में? एक और चीज बाकी रह गया, दैट इज लीफ। तो अब हम लोग क्या करेंगे? अब हम लोग लीफ को डिस्कस करेंगे। मैंने कहा ना ये बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा, लेकिन कुछ टर्म्स यहाँ पे आपको सीखने हैं, कुछ टर्म्स यहाँ पे आपको सीखने हैं, ठीक है। और क्या होगा? लीव्स, लीव्स। तो लीव्स कैसे होंगे? फाइलोटैक्सी। सबसे पहले क्या डिस्कस करते हैं लीव्स में? उनके फाइलोटैक्सी। फाइलोटैक्सी कैसा होगा? तो इनमें ऑल्टरनेट फाइलोटैक्सी देखा जाता है। क्या देखा जाता है? Alternate phyllotaxy, right. मेनली इनमें क्या देखा जाता है? मेनली सिंपल लीफ देखा जाता है। मेनली इनमें क्या देखा जाता है? Simple leaf, simple leaf, rarely compound, rarely compound, rarely compound leaf देखा जाता है। और कंपाउंड में भी कौन सा compound? Pinnately compound, within bracket लिखेंगे पिनेटली कंपाउंड, राइट। तो मेनली इनमें क्या देखा जाता है? मेनली इनमें जो है सिंपल लीफ देखा जाता है और रेयरली इनमें कंपाउंड लीफ देखा जाता है। कंपाउंड में भी कैसा? पिनेटली कंपाउंड लीफ देखा जाता है। क्लियर है? अब लीफ है तो कैसा होगा? लीफ में वेनेशन होगा, तो वेनेशन कैसा होगा? रेटिकुलेट वेनेशन देखा जाता है इनमें। क्या देखा जाता है? रेटिकुलेट वेनेशन देखा जाता है। इनके जो लीव्स होते हैं वो भी कैसे होते हैं? वो हेयरी होते हैं। सोलेनेसी फैमिली में जो लीव्स होते हैं वो कैसे होते हैं? वो हेयरी होते हैं, ठीक है। इनमें हेयर्स प्रेजेंट होता है। और क्या हो सकता है? ये एक्सटिप्यूलेट होते हैं, एक्सटिप्यूलेट। एक्सटिप्यूलेट का मतलब क्या है? एक्सटिप्यूलेट का मतलब होता है कि जिसमें स्टिप्यूल प्रेजेंट ना हो, मतलब इनमें स्टिप्यूल्स प्रेजेंट नहीं होता है। लास्ट डे हम लोगों ने जब फैबेसी फैमिली का वेजिटेटिव कैरेक्टर्स को डिस्कस किया था तो हमने क्या देखा था कि फैबेसी फैमिली में स्टिप्यूल्स प्रेजेंट थे, लेकिन यहाँ पे क्या होगा? यहाँ पे एक्सटिप्यूलेट होगा, मतलब कोई भी स्टिप्यूल्स प्रेजेंट नहीं होगा, ठीक है। तो कैसे होते हैं फाइलोटैक्सी? फाइलोटैक्सी ऑल्टरनेट फाइलोटैक्सी होता है, मेनली सिंपल लीफ होता है, रेयरली कंपाउंड लीफ होता है, कंपाउंड लीफ में भी pinnately compound leaf, reticulate venation होते हैं, जो हेयर्स है तो वो हेयरी होते हैं और एक्सटिप्यूलेट भी होते हैं। क्लियर है यहां तक? So this is all about the vegetative characters. बस इतना ही है वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में, ठीक है। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में बस इतना ही है और कुछ एक्स्ट्रा नहीं है।
अब क्या डिस्कस करेंगे? इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि आज का लेक्चर बहुत ज्यादा छोटा रहने वाला है, लेकिन इफेक्टिव होगा, डोंट वरी। क्या लिखेंगे, हेडिंग क्या डालेंगे? इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, ठीक है। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में सबसे पहला क्या डिस्कस करेंगे? फूड। क्या मिलता है इनसे? हमें फूड मिलता है। और क्या मिलता है हमें? और हमें इनसे मिलता है फूड के अलावा स्पाइसेस मिलते हैं, स्पाइसेस, फ्यूमेगेटरी मिलता है। फ्यूमेगेटरी मतलब, अ, फ्यूम मतलब होता है धुआं, जिसको आग लगाने पर उससे जो धुआं निकलता है उस धुएं को हम लोग कंज्यूम करते हैं। फॉर एग्जाम्पल टोबैको, टोबैको कहाँ दिया जाता है? टोबैको सिगरेट्स में दिया जाता है, राइट। सिगरेट्स में क्या यूज किया जाता है? टोबैको यूज किया जाता है। And tobacco causes cancer, lung cancer होता है टोबैको से, राइट। और, अ, वो एक्चुअली टोबैको क्या है? टोबैको फ्यूमिगेटरी है, मतलब टोबैको जब हम लोग आग लगाते हैं तो उससे जो धुआं निकलता है उस धुएं को हम लोग कंज्यूम करते हैं, और वही धुआं हमारे जो बॉडी के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है, बहुत ज्यादा खतरनाक है, ठीक है, बहुत ज्यादा खतरनाक है। तो क्या क्या मिलता है? फूड मिलता है, स्पाइसेस मिलता है, फ्यूमिगेटरी मिलता है। तो इन तीनों को पहले डिस्कस करते हैं, फिर आगे देखते हैं। फूड में क्या क्या मिलता है हमें? सबसे पहले क्या मिलेगा? पोटैटो, बिकॉज ये पोटैटो फैमिली से है, पोटैटो मिल जाएगा। और क्या मिलेगा? टोमेटो मिल जाएगा, टोमेटो मिल जाएगा। और क्या मिलेगा? ब्रिंजल मिलेगा। और भी बहुत सारी चीजें मिल सकती है, लेकिन ये तीन ही आपको जानना है बिकॉज यही तीन आपके NCERT में दिया गया है। स्पाइसेस में क्या मिलेंगे? चिली मिलेगा, चिली, चिली जो है वो सोलेनेसी फैमिली का है। फीमेल कैटेगरी में जैसे मैंने कहा कि क्या होगा? टोबैको, टोबैको। और ये टोबैको हमें कहाँ से मिलता है? टोबैको मिलता है एक प्लांट से जिसका नाम है निकोशियाना टबैकम। क्या नाम है उसका? उसका नाम है निकोशियाना टबैकम। ये आपके NCERT में इसका नाम नहीं दिया गया है, इसके NCERT में आपको ये नाम नहीं, आ, शायद ट्वेल्थ में जाके शायद ये नाम आपको मिल जाए, लेकिन अभी आपके फैमिली में ये नाम नहीं दिया गया है, लेकिन हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ यहाँ पे स्टार दो और लिख लो, बिकॉज ये आपके NCERT में नहीं है। नए वाले NCERT में सोलेनेसी फैमिली दिया गया है, लेकिन ये, अ, टोबैको दिया गया है, लेकिन कहाँ से मिलता है टोबैको वो नहीं दिया गया। तो टोबैको मिलता कहाँ से? देखो टोबैको मिलता है dried and cured leaves, Dried and cured leaves of Nicotiana tabacum, N I C O T I A N A, Nicotiana, N I C O T I A N A, Nicotiana tabacum, T A B A T A B A C U M, tabacum, Nicotiana tabacum. Nicotiana tabacum एक सोलेनेसी फैमिली का प्लांट है। उसका जो पत्ता होता है उस पत्ते को पहले सुखाया जाता है, ड्राई किया जाता है, फिर एक पर्टिकुलर प्रोसेस से उसको निकाला जाता है, मतलब ग्रेडिंग प्रोसेस होता है कि ये पत्ता यूज किया जा सकता है या नहीं, उसी प्रोसेस को कहा जाता है क्यूरेट, क्यूरिंग, उसी प्रोसेस को कहा जाता है क्यूरिंग। ड्राइड मतलब उसको सुखाया जाता है, क्यूरिंग मतलब उसको ग्रेड किया जाता है कि क्या ये पीने लायक है, क्या इससे हम लोग टोबैको बना सकते हैं या नहीं, उस प्रोसेस को कहा जाता है क्यूरिंग, राइट। मैं फिर से कह रहा हूँ कि ये जो टोबैको है, this causes cancer and this is very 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 dangerous for our body, right, very much dangerous for our body and also for our lungs, ठीक है। तो टोबैको मिलता कहाँ से है? Dried and cured leaves of Nicotiana tabacum. तो इस नाम को याद रखना बिकॉज ये नाम आपके NCERT में नहीं दिया गया। निकोशियाना टबैकम से हमें क्या मिलता है? टोबैको मिलता है, और टोबैको फ्यूमिगेटरी होता है। फ्यूमिगेटरी मतलब उसको जलाया जाता है और जलाने से उससे जो धुआं निकलता है उस धुएं को हम लोग कंज्यूम करते हैं, राइट। मतलब हम लोग नहीं, मतलब जो लोग पीते हैं वो लोग उसे कंज्यूम करते हैं, इसी वजह से उनको लंग्स कैंसर होने की प्रोबेबिलिटी उनमें सबसे ज्यादा होती है, बिकॉज, ठीक है। चलो, तो फूड हो गया, स्पाइसेस हो गया, फ्यूमिगेटरी हो गया। अब क्या होता है? ओर्नामेंटल भी होता है। कैसा होता है? ओर्नामेंटल, ओर्नामेंटल, ओर्नामेंटल यानी सज धजवाना, ओर्नामेंटल जिसको हम लोग घर में इसलिए रखते हैं इस प्लांट को ताकि सुंदर लगे। गार्डन्स में हम लोग ऐसे फ्लावर को रखना ज़्यादा पसंद करते हैं जो फ्लावर बहुत ज़्यादा कलरफुल होता है, ताकि हमारा गार्डन जो है बहुत ज़्यादा सुंदर लगे। तो उसी को कहा, क्या कहा जाता है? उसी को ओर्नामेंटल प्लांट्स कहा जाता है, राइट। जिसका कोई ऐसे तो कोई फंक्शन है नहीं, मतलब ना तो वो मेडिसिनल है, ना उन-, उनको हम लोग खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, ना कुछ अलग काम यूज़ करते हैं, लेकिन वो ओर्नामेंटल है, मतलब उनका इंपॉर्टेंस है। हमारा जो गार्डन है या जहाँ पे भी हम लोग उसको लगाते हैं वो, वो जगह बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है, ठीक है। ओर्नामेंटल, ओर्नामेंटल में क्या हो सकता है? पेट्यूनिया, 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 ठीक है। फूड हो गया, स्पाइसेस हो गया, फ्यूमिगेटरी हो गया, ओर्नामेंटल हो गया। और हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? और हम लोग डिस्कस करेंगे मेडिसिनल को। क्या डिस्कस करेंगे हम लोग? मेडिसिनल प्लांट को। आपके एक मिनट, मैं ले इसको, तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में हमने क्या क्या डिस्कस किया? फूड डिस्कस किया, स्पाइसेस डिस्कस किया, हमने फ्यूमिगेटरी डिस्कस किया, हमने और क्या डिस्कस किया, हमने आ, आपका आ, क्या डिस्कस किया, ऑर्नामेंटल भी डिस्कस किया। तो चार चीजें अब तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोग क्या डिस्कस करें, अब हम लोग मेडिसिनल प्रॉपर्टी को डिस्कस करेंगे, मेडिसिनल प्लांट को डिस्कस करेंगे। आपके NCERT ने क्या किया है, आपके NCERT में सिर्फ और सिर्फ मेडिसिनल प्लांट का जो दो नाम है उस नाम को दे दिया गया है, ठीक है। एक है बेलेडोना, दूसरा है अश्वगंधा। लेकिन उस मेडिसिन का काम क्या है वो आपके NCERT में नहीं दिया गया है, राइट। लेकिन हम लोग उससे क्या ड्रग हमको मिलता है, मतलब ड्रग मतलब, मतलब जो हम लोग आ, किसी डिजीज को क्योर करने में जो यूज करते हैं उसे ड्रग कहा जाता है, ठीक है। किसी पर्टिकुलर डिजीज को क्योर करने में जो हम लोग दवाई लेते हैं ना, उस दवाई को ड्रग कहा जाता है, ठीक है। तो पर्टिकुलर उस ड्रग को क्या ड्रग उससे मिलता है और उस ड्रग को हम लोग कैसे आ, किस काम में इस्तेमाल करते हैं, हम लोग उसको भी डिस्कस करेंगे। आपके NCERT में सिर्फ आ, क्या किया गया है, सिर्फ दो मेडिसिनल प्लांट के नाम देके छोड़ दिया गया है। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उस मेडिसिनल प्लांट से क्या हमें ड्रग मिलता है उसको भी डिस्कस करेंगे और वो ड्रग हमें किस डिजीज को क्योर करने में काम आता है हम लोग उसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो, तो मेडिसिनल क्या लिखेंगे, मेडिसिनल, मेडिसिनल में दो नाम दिया गया है आपको। पहला नाम क्या है, पहला नाम दिया गया है बेलेडोना, बेलेडोना। दूसरा दिया गया है अश्वगंधा, अश्वगंधा। देखो ये जो बेलेडोना है ना, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, इसका साइंटिफिक नेम है एट्रोपा बेलेडोना। क्या नाम है इसका, एट्रोपा, एट्रोपा। और बेलेडोना इसका जो है, इसका स्पीसीज है B E L L A D O double N A, Atropa belladonna, ठीक है। इससे क्या होता है, इसका जो रूट होता है उस रूट से हमें एक पर्टिकुलर एल्कालॉइड मिलता है, उसका नाम क्या है, एट्रोपिन। तो इसका क्या होता है, इसका जो रूट है, क्या है इसका जो रूट है, उस रूट से हमें एक पर्टिकुलर चीज मिलता है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है एट्रोपिन, एट्रोपिन, एट्रोपिन। ये एट्रोपिन क्या है, ये एट्रोपिन क्या है, तो ये एट्रोपिन है एक एल्कालॉइड। क्या है ये, एक एल्कालॉइड है, एल्कालॉइड। ये एट्रोपिन किस काम में आता है, तो ये एट्रोपिन जो हमें इनवॉल्यूंटरी जो मसल होता है, जब हम लोग मसल पढ़ेंगे तो उसको पता चलेगा, तब हम लोग देखेंगे कि हमारे बॉडी में दो टाइप के मसल होते हैं, एक है वॉल्यूंटरी, दूसरा है इनवॉल्यूंटरी, ठीक है। तो हमारे जो इनवॉल्यूंटरी मसल में जब स्पैज्म होता है उसको कंट्रोल करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए ये दवाई या ये ड्रग यूज किया जाता है, ठीक है। एट्रोपिन क्या है, एक एल्कालॉइड है, किसमें, to control spasm, To control muscular spasm, muscular spasm, ठीक है, टू कंट्रोल मस्क्यूलर स्पैज्म। तो बेलेडोना के रूट से क्या मिलता है हमें? एक पर्टिकुलर एल्कलॉइड मिलता है जिसका नाम है एट्रोपिन, और वो किसमें काम आता है? टू कंट्रोल मस्कुलर स्पैज्म। और दूसरा क्या है? दूसरा है अश-, अश्वगंधा। अश्वगंधा का साइंटिफिक नेम क्या है? अश्वगंधा का साइंटिफिक नेम है Withania, Withania, W I T H A N I A, Withania somnifera, S O M N I F E R A, somnifera, Withania, Withania somnifera. इससे भी क्या होता है, इसका भी जो रूट है, इसका भी जो रूट है, इस रूट से हमें एक पर्टिकुलर ड्रग मिलता है, उसका नाम क्या है? अश्वगंध। क्या मिलता है? अश्वगंध, ए एस ए, अश्वगंध, A S G A N D H, अश्वगंध। हमें एक क्या मिलता है? हमें एक ड्रग मिलता है। ये क्या है? This is a drug. हमें एक ड्रग मिलता है अश्वगंध। ये काम की, ये किसमें काम आता है? ये काम आता है जो फीमेल जो डिसऑर्डर होते हैं, जितने भी फीमेल डिसऑर्डर होते हैं, to control female disorder, right, to cure female disorder और रूमेटिज्म में किसमें काम आता है? तो लिखेंगे टू क्योर, चलो यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, क्या किसमें काम आता है? To control female disorder, female disorder और क्या किसमें? Rheumatism, R H E U M A T I S N, rheumatism, R H E U M A T I S N. ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। रूमेटिज्म के बारे में हम लोग जब ट्वेल्थ में जाके जेनेटिक्स पढ़ेंगे तब हम लोग इसको पढ़ेंगे, रूमेटिज्म के बारे में। ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, ठीक है। ट्वेल्थ में जाके जेनेटिक्स में होगा शायद, या फिर आपका जो डिजीज वाला चैप्टर है ना उसमें होगा, किसी एक में तो पढ़ेंगे हम लोग, डोंट वरी, ठीक है। तो किसमें काम आता है ये अश्वगंध? ये ashwagandha to control female disorder, right, and rheumatism. तो फिर ठीक है, तो ये दो चीज जो है, एक है बेलेडोना और दूसरा है अश्वगंधा, ये आपका नहीं दिया गया था, मतलब ये दो नाम दे दिए गए थे, लेकिन इनसे क्या ड्रग मिलता है या एल्कोलाइड मिलता है इसके बारे में कोई बताया नहीं गया था, और इस किस काम में आता है ये भी नहीं बताया गया था। तो इसी वजह से हमने क्या किया, इन दोनों को डिस्कस कर लिया, ठीक है।
क्लियर है? चलो, so this is all about family Solanaceae. और सोलेनेसी फैमिली में अभी खत्म नहीं हुआ है, सोलेनेसी फैमिली में सिर्फ हम लोग वेजिटेटिव कैरेक्टर और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को डिस्कस किया है, ठीक है। और हम लोग और क्या डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में, हम लोग फ्लोरल कैरेक्टर्स को डिस्कस करेंगे और इतने अच्छे से डिस्कस करेंगे कि हम लोगों को फ्लोरल फॉर्मूला और फ्लोरल डायग्राम खुद से डिकोड कर पाए, जो हमने लास्ट क्लास में किया था, फैबेसी फैमिली में जो किया था, ठीक है। चलो तो आज का लेक्चर यहाँ तक रखते हैं, फिर मिलेंगे कल बोर्ड वर्क में। तब तक के लिए wish you all the very best and bye.